नमस्कार जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज की कक्षा में हम वर्ग दो के गणित के पाठ घटाव के कुछ अभ्यास देखेंगे। और यह अभ्यास है दो अंकों वाली संख्याओं का घटाव। इससे पहले की कक्षा में हम लोग घटाव सीख चुके हैं। आज हम उस पर कुछ अभ्यास करेंगे। आ, लेकिन इस अभ्यास से पूर्व आइए हम एक खेल खेलते हैं, लूडो का खेल। लूडो का खेल तो आप जानते हैं, आ, थोड़ा सा वो सांप सीढ़ी वाला आप खेलते हैं, ये थोड़ा सा अलग है। आइए खेलते हैं खेल। आइए शुरू करते हैं ये खेल। ये देखिए हमारे पास छक्का है, आपके पास भी होगा। आ, और ये हमने गोटियां लिए हैं, चार गोटियां हैं, चार कलर की। ये चार लोग खेलेंगे हम लोग। एक ये पीले वाली, ये लाल, ये नीली वाली और हरी वाली। आ, तो मैं चुनता हूं ये लाल वाली, ये मेरी गोटी हो गई। तो सबसे पहले तो मैं चाल चलता हूं। देखिए ये देखिए कितना आ गया, दो। तो मैं अब यहां पर ये एक दो चाल चला, लेकिन यहां क्या है, दो जोड़ पांच, अर्थात हमें यहां सात पर दो और पांच जोड़ेंगे तो कितना होगा, सात। तो हम सीधे आ गए सात पर। चलिए अब ये राजू वाली चाल भी मैं चल दे रहा हूं। राजू अभी यहां पर नहीं दिख रहा है। आ, इसका आ गया तीन और इसने चुना है ये ब्लू वाली, एक दो तीन। अरे ये तो यहीं पर आ गया, मैं आगे बढ़ गया। अब एक और ये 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 सीमा वाली गोटी। चलिए अब सीमा वाली चाल भी मैं चल रहा हूं। आ एक, तो ये तो एक। इसी तरह से जो चौथा है उसका भी चाल होगा और इस तरह से हम चलते चले जाएंगे। मैं अपना चाल फिर से चलता हूं। देखिए एक चाल और, तीन। तो मेरा ये लाल था ना, तो यहां से गिनेंगे एक दो तीन। अरे फिर जोड़ हो गया, तो दस से जोड़ पांच है यहां, तो ये हो गया कितना हो गया, पंद्रह। तो मैं आ गया यहां से सीधे पंद्रह पर। आप भी ये खेल खेलें, आपके स्कूल में इस तरह का लूडो जरूर होगा, और नहीं होगा तो आप खुद से इसे बना लें, अपने शिक्षक की सहायता भी ले सकते हैं।
क्यों बच्चों, आपको मजा आया ना ये खेल खेलने में? आप स्वयं से इसे जरूर खेलें, बहुत मजा आएगा। अपने चार दोस्तों के साथ खेल सकते हैं। कुछ अलग कलर के गोटियां लेंगे तो इससे ज्यादा बच्चे भी एक में शामिल हो सकते हैं। अब एक प्रश्न पर हम लोग विचार करते हैं। आ, ये है पैंसठ घटाओ उन्नीस। ठीक इसी तरह का सवाल हमारे मास्टर जी ने दिया था और कहा था मौखिक इसे हल करो। मेरा एक दोस्त, सिर्फ एक दोस्त इसे मौखिक रूप से उसने हल किया। तो किस तरह से हल किया, आइए मैं बता रहा हूं, आप भी देखिए। ये 19 है और ये है पैंसठ। इस पैंसठ से 19 घटाना है तो 19 के बाद एक अगर हम इसमें 19 में जोड़े तो ये हो जाता है 20, एक जोड़े, ठीक है। अब 20 से पैंसठ आप अंदाजा लगाइए कितना होगा, निश्चित रूप से 45 होगा। तो ये 45, इसे हमने जोड़ दिया तो हो गया 5 और एक 6 और ये 4, यानी हमारा ये आ गया 46। एक और सवाल देखते हैं मौखिक के लिए। 26 घटाओ 18। अब यहां आप देख रहे हैं 26 से 18 घटाना है तो 18 से हम कितना जोड़ेंगे कि इसका सबसे निकटतम 10 का गुणज आ जाए। तो 18 के बाद 2 जोड़ेंगे तो 20 हो जाएगा, तो ये हो गया 2। और 20 और 26 में क्या अंतर है, 6 का, तो ये हमारा आ गया 8। तो ये 26 से 18 घटाए तो हमारा 8 हो गया। चलिए एक और प्रश्न लेते हैं, और ज्यादा स्पष्ट होगा। 35 घटाओ 26। तो यहां देख रहे हैं कि ये 26 है, तो 26 में और कितना जोड़ें कि वो 30 हो जाए। तो ये हो जा रहा है 4, और 30 और 35 का अंतर क्या है, 5। तो ये हमारा हो गया 35 घटाओ 26 9।
यह एक तरीका था मौखिक का। आपके पास कुछ और अलग तरीके हो सकते हैं। आप मुझे अवश्य बताएँगे कि आपके पास इससे अलग कोई और तरीका है क्या आप घटाव करने का, किस तरह से आप और घटाव कर सकते हैं। अब कुछ और प्रश्नों को लेते हैं। इस बार मौखिक नहीं, ये लिखित प्रश्न कर रहे हैं। मौखिक का अभ्यास हमने कर लिया, मौखिक भी हम दो अंकीय संख्याओं का घटाव कर सकते हैं मौखिक रूप से भी। यहां है 38 घटाओ 22। तो पिछले वीडियो में भी हमने देखा था कैसे से घटाएंगे। 8 से 2 ये हो गया हमारा 6, और 3 से 1, 2 ये हो गया 1। यानी ये इकाई है, ये दहाई है, तो ये खुले हुए हैं। इकाई का मतलब खुला हुआ और दहाई का मतलब 10-10 का बंडल। तो ये आ, ये है इकाई 8, 8 से 2 6, और ये 10-10 के 3 बंडल हैं दहाई, तो इससे 2 बंडल हमने हटाया तो 1। आ, इसे हमने गतिविधि के आधार पर पहले सीखा था, लेकिन हर बार हम आ, ठोस वस्तुओं से लेकर आ, हम नहीं कर सकते हैं। अब वो सिर्फ अवधारणा समझने के लिए था, अब हमें बगैर ठोस वस्तुओं की सहायता के ये घटाव करना है। तो ये आपने देखा कैसे किया। अब दूसरा यहां है, यहां भी हम चूंकि अवधारणा सीख चुके हैं तो अब हम जान रहे हैं कि 8 से 9 नहीं घटेगा, तो हम यहां से एक दहाई लेंगे, सात में से एक दहाई लेंगे तो यहां आकर ये हो जाएगा खुले हुए 18, ये 10 आ जाएगा, एक लेंगे तो ये 10 आएगा, तो ये 8 18 हो गया, और 18 से 9 लेंगे घटाएंगे तो कितना आएगा 9। अब यहां से हमने एक दहाई यानी एक बंडल हमने इधर ले आया था इकाई की ओर, तो यहां 6 बचा, तो इस 6 से 2 घटा तो हमारा आ गया 4। आइए अब एक वर्ड प्रॉब्लम यानी शाब्दिक प्रश्न या इसे इबारती प्रश्न भी बोलते हैं, इसे देखते हैं कैसे हम इसे लिखते हैं और किस तरह से इसे हल करते हैं। यह प्रश्न है, मंगरी के पास 18 रुपए हैं, उसने 8 रुपए अपनी बहन को दे दिए, अब मंगरी के पास शेष कितने रुपए बचे? इस प्रश्न को हम लोग किस तरह से लिखते हैं और किस तरह से हल करते हैं, क्योंकि यह शाब्दिक प्रश्न है तो इसे हमें लिखकर करना है। तो हम इसमें देखते हैं कि कुल रुपए कितने हैं। मंगरी के पास कुल रुपए 18 है। अब इसके नीचे लिखते हैं बहन को दिए गए रुपए, तो ये कितने हैं 8 रुपए। तो शेष रुपए क्या होगा, ये 18 से हम 8 घटाएंगे, तो ये आप अच्छी तरह से सीख चुके हैं कि 18 से 8 घटाएंगे तो कितना होगा 10। तो कितने रुपए हो गए शेष, 10 रुपए, है ना, 10 रुपए।
जब भी शाब्दिक प्रश्न आपको मिले इसी तरह से लिखकर उसे हल करना है। अब हम कुछ खाली स्थान भरो वाले प्रश्न देखते हैं। खाली जगह में संख्या लिखिए। यह है चौदह घटाओ ब्लैंक है, ये बॉक्स है, बराबर पांच। अर्थात चौदह में से फोर्टीन में से कितना हम घटाएं कि पांच आएगा। तो इसे हम कैसे हल करेंगे? तो हम आ, क्या करेंगे, इस चौदह से आप पंद्रह को घटा, पांच को घटा दीजिए, इस चौदह से पांच को घटा दीजिए, जो आएगा घटाव वही यहां पर होगा। तो चौदह से हम पांच घटाते हैं तो कितना आता है हमारा नौ। ये हो गया। अब दूसरा प्रश्न देखते हैं, कितने में से हम नौ घटाएं कि चार आ जाए। फिर वही चार जोड़ देंगे, इन दोनों को जोड़ देंगे तो ये हमारा आ जाएगा नौ और चार तेरह, ये हो गया। चलिए अब नौ में से हम कितना घटाएं कि शून्य आ जाएगा। निश्चित रूप से नौ में से अगर नौ ही हम घटा दें तो शून्य होगा, तो यहां हम क्या लिखेंगे, नौ। अब चौथा प्रश्न देखिए, कितने में से कितना घटाएं कि शून्य होगा। तो अगर हम यहां पांच लेंगे तो यहां भी पांच लेना होगा, अगर यहां हम चार लेंगे तो यहां भी चार लेना होगा। कुछ भी संख्या हम यहां पर लें हमें यहां लेना होगा। मान लीजिए हम यहां पर 110 ले रहे हैं, सॉरी दो ही अंक लेना है ना हमें, पच्चीस ले रहे हैं, तो ये 25 से हम कितना घटाएं कि शून्य आएगा, बराबर घटाना होगा, तो 25 से फिर 25 घटाना होगा। तो इसमें हम आ, अपनी इच्छा से जो भी आ, आ, संख्या हम ले सकते हैं। अब यहां देख रहे हैं पांचवां प्रश्न, ये कितने में से कितना घटाएं कि पांच आएगा। फिर यहां पर हम बहुत सारे इसके आंसर हो सकते हैं। अगर हम 10 ले रहे हैं यहां तो कितना घटाएं कि पांच आएगा, तो 10 से पांच घटाएंगे। अगर हम यहां 20 लेंगे तो कितना घटाएंगे, यहां 15 घटाएंगे तो पांच आएगा। तो यहां भी हम बहुत सारे आ, संख्याओं को हम ले सकते हैं और देख सकते हैं कि इसके उत्तर कई, कई उत्तर हो जाएंगे और इसके भी चौथे प्रश्न के कई उत्तर हो जाएंगे। तो इस तरह से हम ये खाली स्थान वाले प्रश्नों को बनाते हैं। आज की कक्षा में हमने दो अंकों वाली संख्याओं के घटाव का कुछ अभ्यास किया। अब आपकी पुस्तक में और जितने अभ्यास दिए हुए हैं, अभ्यास के प्रश्न दिए हुए हैं, इन प्रश्नों को आप हल करें। और जो हमने एक खेल खेला था लूडो वाले, इसे भी आप जरूर अपने दोस्तों के साथ खेलें, बहुत मजा आएगा। धन्यवाद।